कि नमस्कार कि तमाम दर्शकों को साहित्य के सुधी पाठकों को और जन सरोकार मंच टोंप राजस्थान को मेरा पहला काबिशंग्रह एक बूंद समंदर के हवाले पिछलों दिनों प्रकासित हुआ कविताएं कहीं न कहीं कवी मन के उच्छवास में उपजी समवेदना है जो हमारे यत्र तत्र सरवत्र बिखरी हुए हमें मिलती है हर कवी कहानिकार शाहितिकार चाहिए वो जिस विधाओं के हो वह अपनी रचनाओं के माध्यम से समाज की सेवा करते हैं तो आईए आज की साम हम और आप हम अपनी कुछ कविताओं को आपके समख्च लेकर आ रहे हैं सबसे पहले मैं अपने संग्रह एक बुंद समंदर के हवाले से कविता को आपके समख्च रखने का प्रियास कर रहा हूं कविता का सिर्षक है बुरे दौर के विरुद्ध कविता लिखना चाहता हूं युग की बहतरीन कविता कविता में उगाना चाहता हूं रंग बिरंगे फूनों के धेर सारे पौधे ताकि हवाओं संग बिखर सके सुवास अंतहीन महका सके वाता वरन के पोर पोर लाजमी है कि दुरगंद में समाई धरा के कल्यान की हो कविता मुझे माफ करना सहोदर फूलों को आतताईयों से बचाने की खातिर पूलों को आतताईयों से बचाने की खातिर कविता में उगाने ही होंगे बेतर्तीव कांटे कविता में उगाने हैं मुझे को मीछे रस से भरे फलदार पेरों की अंतहीन स्रिंखला समय के पास गिर्वी छाओं और ठाओं के बरक्स धूप बादल बरसात की खातिर चाहता हूँ कविता हो जाए प्रान रक्षक आउसधी में तब्दील ताकि इनसानों के बसाए बेरहम बस्तियों में कंक्रीट के बेतर्तीब उगे आधुनिक अरन ने और हैवानियत के उसर धरातल में मानवता के दफनाये जाने से छत विच्छत समय के हरे ताजे जख्मों पर मरहम की तरह हो कविता कविता में जहां रोजाना मसले जाते हों फूल और कलिया विक्रित नपुन सकता के निर्मम हाथो वहां उगाने है मुझको अभेद दुर्ग के मानिंद भरोसे मंद कैक्टस कविता के प्रस्तर अंचल में उतारने है मुझको खिल खिलाती हुई प्रचंड नदी धार धार बहती बावली वित्रिकाओं की अच्छे जल रासी ताकि खेतों में बलखाती फसनों में सनह सनह उतरती नदी सी जीवन दाइनी हो कविता कविता में जंगल का होना लाजमी है मनुसी के परेभी मनुसी के परेभी होती है आखिर एक चैतन्य दुनिया इन जंगलों को लपकती इन जंगलों को लपकती कुलहारियों के विरुद्ध लिखनी ही होगी मुझको समय के सबसे बुरे दौर के विरुद्ध कविता धन्यवाद मेरे संग्रह की दूसरी कविताओं में जो मैं आपके सामने प्रस्तूत करने जा रहा हूँ वो कविता का सिर्षक है यकीन यकीन कहीं न कहीं आसावादिता की और कवी के यकीन की बात कहता है कवी की सोच में चीजों को देखने और परकने की जो अपनी नजरिया अपना द्रिस्टी कोन है उसमें कहीं ने कहीं यकीन ढूंडने का प्रियास मैंने किया है यकीन एक दिन लौट आना है मुझको एक दिन लौट आना है मुझको अपनी जरों की ओर नादान परिंदों के माफिक जो निकलते ही पर जाने क्यों छोड़ जाते हैं सजर तै है एक दिन अवस ही लौट आएगा सहर यहां सहर से तात परिशुवह से तै है एक दिन अवस ही लौट आएगा सहर स्वरनिम रस्मिया संग भूले सजर पर विसराए घोंसलों में यकीन है मुझको यकीन है सजर को एक दिन निश्चे ही लौट आएगी मानवता ये आसवादिता कभी की दिश्टी कोण में आसवादिता है एक दिन निश्चे ही लौट आएगी मानवता बेईमानी भरस्टाचार हत्या लूट बलतकार जैसे सरांध के इर्दगिर्द उपजते उबकाई लेती आसहज वातावरण और सड़ी गली बेवस्था का केंचुल त्याग यकीन है मुझको बहुत बहुत धन्यवाद जन सरोकार मंच टोंक प्रिती सिंग और वी लोग जुड़ेंगे कविता की अगली कड़ी अगली स्रिंखला में जिस कविता के साथ मैं उपस्तित होना चाहता हूं उसका सिर्षक है लौट आना तुम स्वागत है देवेंद्र जोसी जी लौट आना तुम अगली कविता की सिर्षक है तुम्हारे लौट आने तक लौट आएगा बसंद तुम्हारे लौट आने तक लौट आएगा बसंद आमरकानन की तरुनाई पत्यों का हरापन भ्रमरों का गुंजन पक्छियों का कलडव तितलियों का रस्पान फूलों में पराग सच्मुच लौट आएगा त्रीन पर ठिटकी ओसकी बुंदे गुलाब की पंखुरियों पर कत्रा कत्रा सबनम आस्मान की हदों को गीला करता बादलों के जुंद लौट आएगा फिर से मेढकों के टर्राते पागलपन पपी हे की पी कहां पी कहां जिंगुरों का अनवर्थ सोर बावराए आसिकों सा हवा का वासंती मन ऐसे में तुम लौट आना लौट आना तुम किसी के याद को लेकर कही गई बाते प्रकृति में चीजें लौटती है कहीं कहीं मेरी अगली कविता का सिर्सक है जंगल की उदास होती परचाईया जन जीवन और सरोकार की कविताओं में बेटी, रोटी, पेर, पहार, जंगल सब कुछ आते हैं आने चाहिए तो आए अगली कविता जिसका सिर्सक है जंगल की उदास होती परचाईया दरक्त जो कभी सब्ज रहे दरक्त जो कभी सब्ज रहे मुर्जाने लगे हैं बदहवास सहर के काफिले में सामिल हो अनवरत धूल ठांकते हुए परचाईयां पेरों की उदासी ओढ़े खरी है अपनी ही जरों से छिटक कर अपने ही तनों और साखाओं पर बोज की तरह खुद के होने और ना होने के बीच यहां सजर के फिक्रमंद हैं यहां सजर के फिक्रमंद हैं वे जो रहते हैं उची उची अट्टालिकाओं में भव्व इमारतों में आलिसान महलों में कृत्रीम जंगलों के बीच, उनके भवनों के आकरसक दीवारों पर महंगे पेंटिंग्स में लरजते हैं सजर, लगू उद्ध्यानों के गमलों में खिलकिलाते हैं रंग बिरंगे फूल, और भाती भाती के कैक्टस सजर का हरापन अक्सर तलास करते हैं नई पीधी के जिग्यासू बच्चे भूगोल और परियावरण की पाठे पुस्तफों में प्रिष्ट दर्प्रिष्ट पलटते हुए फिर निरास हो जाते हैं क्योंकि उन्हें नहीं मिलता है वे जंगल आधुनिक समय के सापेक्च बच्चों की पाठे पुस्तकों में सामील होकर भी नहीं होता दादी नानी के किस्से कहानियों वाला खाकु जंगल स्वक्षन्द विचरन करते वन्यजीब और जंगल का मंगल टेलीविजन के आकरसक स्क्रीन पर जंगलों परवतों नदियों नदी द्यूपों से सजे वाइल्ड लाइफ डिस्कवरी नेशनल जियोग्राफी यादी चैनलों से अगहाते हुए बच्चे फरलांग जा रहे हैं खुद की वेह सीमा जंगल की उदास होती परचाईयों के साथ बहुत बहुत स्वागत देविंद्र जोसी जी आप जूर गये हैं कारिकरम की इस अगली करी में मेरी अगली कविता संकट में जंगल कि आज किस तरह आदुनिक दोर में व्याफ्षाइक दोर में अनधी व्याफ्षाइकता की भेर चाल में जंगल में जंगल का संकट जंगल पर संकट इन तानेवानों को लेकर जो कविता बुनी गई है वो आपके समक्ष प्रस्तूत है एक बार फिर से कविता का सिर्षक बता दू संकट में जंगल ये परिंदे भी ना बेजा सोर मचाते हैं पेरों के कटने पर और उनके बच्चे भी बेसाक्ता चीखते हैं अनागत संकट को भाप परिंदों का क्या है धूंड ही लेंगे देर सबेर दर सहर कहीं न कहीं कोई और रहन बसे रहा यह मानविय मुल्यों का एक सच ही तो है कि उनके घोसलों के इतर कहीं ज्यादा जरूरी है लकरहारे की भूक अथ्वा ठेकेदारों का लालच पेरों का कटना नियती है कंक्रीट के जंगलों में बेतर्तीब उगे उची उची अट्टालिकाओं को चाहिए होते हैं कटे हुए जंगल की खेप बदलते परिवेश में यह समय का बेहयापन ही है कि वन रक्षकों को भाजाता है बनों की हरियाली से इतर हरे भरे नोटों की हरियाली वाकई जंगल से परे सहरों ने गढ़ी है बुलंदियों की नवीन परिवासा टै किये हैं विकास के मानक फिर क्या फर्क पड़ता है कि जंगल संकट में है दोस्तों आईए इसकी अगली करी में अगली कविता के शाथ प्रकिर्टी की एक कविता को लेकर मैं आपके शामने आना चाहता हूं आसाड कविता का सिर्सक है व्यों से जीहरते बादलों के टुकडे ये आसाड के मौसमत की बाते हैं व्यों से जीहरते बादलों के टुकडे बुंदों की सकल में सीचने धरा को आसाड आया है नए मेहमान की तरद करेंगे परिस्रम जीतोर नव्यूग का किशान जुटाएंगे महंगे सरंजाम उरीन होने का स्वपन आँखों में ले उतरेगी नवविहान लह लहाते विचरों को देख खिलती रहेंगी बांचें डूबते उतराते खेत तूट तूट जाती मेरें आस्रे विहीन हो चीटियां पालेंगी कहीं धरातल देर सबेर दर सहर मंगल गीत गाती रोपनी खेतों को जगाती रोपनी सगुन सुब बनाती रोपनी गात देंगी देश की भूख को लथपत कदमों के नीचे आसाड के महिने में धान की खेती से जुरिए कविता मेरी अगली कविता नजर नजर सिर्षक से इस संग्रह में तीन कविता हैं तो मैं चाहता हूं कि एक सिर्षक के अंतरगत कई-कई कविताएं हैं तो उनमें से कुछ-कुछ को अस्थान दूँ नमस्कार शंतोर श्री वास्तव जी बहुत अच्छा लग रहा है नए नए लोगों से जानकर यह परीचे की परीशीमा इसी तरह बढ़ती रहे तो मेरी अगला इस संग्रह की जो कविता आपके सामने प्रस्तूत करने जा रहा हूं सिर्षक है नजर चाहता हूं दोस्तो मेरी आँखों से पढ़ो कविता के हरफ मेरी नजर से महसूस करो कविता के मर्म जब भी देखता हूं खेत जब भी देखता हूं खेत नजर आती है गरीबी नजर आते हैं किशान किशानों का बधाल जीवन उसके छपरों के छिद्रों से बेहिसाब तपक्ती बुंदें उन तपक्ती बुंदों के बाबजूद बारिस्त के लिए उसका दुआ करना वाकई मित्रों किशान एक ऐसा जीव है कि उसके खुद के छपर बेहिसाब तपक्ते हैं फिर भी वह बारिस्त की दुआ करता है किशानों का वधाल जीवन उसके छपरों के छिद्रों से बेहिसाब तपक्ती बुंदें उन तपक्ती बुंदों के बाबजूद बारिस के लिए उसका दुआ करना सरदी गर्मी बरसात सहते जमाने भर के भूख की खातिर हड्डियां गला अनास पैदा करना जब भी देखता हूँ गाउं दोस्तों जब भी देखता हूँ गाउं अलसाई भोर की तंद्रा को धता बताते नजर आते हैं कर्म योगी की शान कर्म पत पर चिरियों के कलडब से सूर मिलाते मानविये सरोकारों के चैतन्य आबंध में सादगी संजीदगी और मानवता का च्छाओं परोस्ती गाउं दोस्तों जब भी देखता हूँ सहर निंद के आगोस में डूबा नजर आता है सजर सहर का सुबह हमेशा सोया नजर आता है निज भाग्य पर रोता सजर छल परपंच आडंबर के ताने बाने से आभासी रचना संसार का चकाँ चौंध बाजार विदुत लड़ियों के इस चकाँ चौंध में देर रात जागता है सहर दोस्तो जब भी देखता हूँ रिहाइसी कालोनिया भब इमारतें आलिसान मकान और उची अट्टालिकाएं वास्तु सास्त्र अवियंत्रन तक्निकी कोसल के आश्चर जनक मेल से अजूबे अनूठे आश्चरियों के स्वपन लोग वहां मेरी नजर देखती है मजदूरो के जिस्म से बेहिसाब टपकते पसीने की बुंदें दोस्तो जब भी देखता हूँ सौपिंग माउल महंगे रेस्टूरेंट डुप्लेक्स मल्टिप्लेक्स सीनेमा घर पिज्या बर्गर जैसे फास्ट फूड के परती लोगों की दीवानगी बीस, तीस, चालिस, पचास, साथ रूपिय टिकट दर बाले परमपरागत सीनेमा घरों का फेलियर हो जाना वहीं सौ रूपिय से लेकर दोसो रूपिय तक के टिकट वाले मल्टिप्लेक्स सीनेमा घरों की रोनग पिज्या बर्गर तमाम फास्ट फुड के बरक्स मुझे नजर आती है बीती रात की सेस बासी रोटी से नवीन सुबह की सुरुवात करते इस देश का अगनित आम आदमी धन्यवाद अगली कविता की करीमे मैं आपके सामने प्रस्तूत करना जा रहा हूं भूगोल संस्कृति का कैनवास कविता का सिर्षक है देखते हैं किस तरह भूगोल हमारी संस्कृति का कैनवास है भूगोल नहीं केवल दिखता जो मांचित्र और गलोब पर कई-कई रंगों में उपस्तित महासागरों और महादेशों के विवाजन में खीची गई महज रेखाओं के उलजाओ अक्छांस और देशांतर के बीच की दूरियों में सिम्ती आरी तिर्शी देखाओं का महताज नहीं भूगोल मांचित्र और गलोब पर पसरी नीले रंग की विश्तित शियाही में जो ढूंड सको तो ढूंड लो मैगलन, कोलंबस, बासको डीगामा के पदचिन अनगिन अग्यात नाविकों, ब्यापारियों और समुद्री लूटेरों के अवसेस इतिहास की बेलें, भूगोल की धूल मिट्टी में, पनपी परवान चड़ी सभेता दर सभेता, उठान पतन की साक्षी इतिहास महज जमी दोज हुई सभेताओं का उठखनन नहीं भूगोल के कैनबास पर सहेजी हुई संस्किर्टी भी है रक्तरंजित इतिहास, अधिकांस इतिहास रक्तरंजित है रक्तरंजित इतिहास, तलवार की ताकत से भूगोल को रोंदते गड मड रेखाओं की तस्दीक करते, रेखाओं को तहस नहस करते अब तक नहीं समझ पाया अब तक नहीं समझ पाया जननी भूगोल की प्रसब पीरा का मर्व यह इतिहास भूगोल की प्रसब पीरा का मर्व नहीं समझ पाया धन्यवाद दोस्तों आगे चलते हैं अगली कविता इतिहास सच बतलाना मेरी काप पहली कादि संग्रह की यह कविता इतिहास सच बतलाना सभ्यता का इतिहास नहीं बतलाता आखिर किसने रचा था पहले पहल नाव, पहिया, अथवा, चाक और सभ्यता चल परी थी जिनोंने सभ्यता की सुरुवात की उसे कोई नहीं जानता इतिहास मूख है बतलाने में कि धर्ती को किसने बांटा बेतर्तीव और गनित सीमा रेखाओं में इतिहास सच सच बतलाना अतीत के पलपल का सच आखिर तुम सामिल रहे मैगलन से लेकर अमेरिगो बेसपुची क्रिश्टोफर कोलंबस बासको डिगामा आधी की तमाम यात्राओं में यथार्थ में इतिहास तुम मुग्द रहे दुनिया भर के राजवनसों के राजमहलों, रंगमहलों, हरमों में इस्वर या वो वैभव के मकमली कालीन, गलीचों और लिहापों का सुख भोगते हुए इतिहास तुम अवस ही अट्टाहास करते रहे होगे अलेकजंडर दी ग्रेट से लेकर नेपोलियन बोनापार्ट और टैमूर लंग से लेकर चंगेज खां वगयर के विजय अभियानों में इतिहास तब से लेकर आज तक तुमने खुद को दूराया है कभी अमेरिका वियतनाम में, कभी चीन जापान में, कभी एराक इरान में, कभी फिलिस्तिनी इस्राइल में उत्तर कोडिया दक्षिन कोडिया तुर्की सीरिया भारत पाकिस्तान में दोस्तों फेहरिस्त बहुत लंबी है इतिहास जाने कब तुम बतलाओगे मानवता के मेल का संदर्व पिर्थिवी के बचे रहने का बोध रक्त हीन समय की घरिया विक्सीत समय में मनुस्य के सामाजिक सरोकारों का सच्छ धन्यवाद चित्रंजन गोप लुकाठी जी बहुत बहुत नवस्कार धन्यवाद आप कारिकरम से जूड़े मेरी अगली कविता एक कीसमी सदी के बच्चे बच्चों को लेकर कुछ कविताएं लिखी गए हैं प्रस्तूत है मंता बहुत बहुत बधाई मेरी अगली कविता जिसका सिर्शक है एक कीसमी सदी के बच्चे समय के बेतरती वो पल से चुनलाता हूं कुछ कत्रने बीते हुए लम्हों के जैसे चुनलाती है जुगत और जतन से तिनकों को बैया घोसले की खातिर ठीक वैसे ही चुनलाते हैं बच्चे सौपिंग मौल से चीजें अपनी पसंद नापसंद के बाजार की सातिर चाल से अनभिग बच्चे अकसर अपनी नासमजी में समझधार होते हैं अकसर अपनी नासमजी में समझधार होते हैं बंपर सेल में बंपर डिसकाउंट पाकर आखिर ना जाने क्यों हमारी समझ से इतर होता है इन बच्चों की समझ कि तमाम अबरोधों पावंदियों के बाद जूद अपने अपने समय से काफी आगे निकल जाते हैं बच्चे वर्जनाओं के पहार ढाहते हुए हमारी सुचिता में आसान नहीं है इन नादान बच्चों के लिए वक्त और दुनियादारी के किंचुल से मुक्त होना क्योंकि हम बच्चों को जैसा समझते हैं बच्चे उसे होते नहीं है उसी तरह आसान नहीं है गलोब पर खिंची आरी तिर्ची रेखाओं में अक्छांस और देशांतर का मर्म समझना देखते ही देखते न जाने कब और कैसे समय को ठेंगा दिखाते अपनी उम्र से कई गुना बरे बच्च बन जाते हैं यही ना समझ बच्चे सारी दुनिया को मुठी में जेकर नचाते हैं गलोब अपनी नाजुक उंगलियों पर वाकई आज के बच्चे आधुनिक दौर के बच्चे काफी आगे हैं अपने समय से कहीं बहुत दूसरी कविता बच्चों को लेकर ही हैं सिर्जक है हासिय पर खरे बच्चे यहां यह दिखाने की कोशिस है कि वैसे बच्चे जो कहीं कहीं सोसित उपेक्षित हैं दवे कुछले वर्ग से हैं हासिय पर हैं उनकी क्या श्थिति हैं हासिय पर खरे बच्चे पल परतिपल दर सहर सुबह से लेकर साम तक जाने कहां से आते हैं इतने सारे बच्चे आसन सोल के रेलवे स्टेशन में एक नंबर से लेकर साथ नंबर के प्लेटफॉर्म पर ये बच्चे भूख और गरीबी के साय में पले हुए मुफलिसी के सांचे में ढले हुए दौरते हैं पटरियों के बीच आप सी परतियस परदा में मिनेरल वाटर की खाली बोतले जपटने रेलगारियों के आने और रेलगारियों के जाने के बाद ये बच्चे जहार जहंखार बालों बाले निस्तेज आखों वाले पिछके गालों वाले अक्सर दिख जाते हैं रेलगारियों के कूपे में कच्रे बुहार थे भीक मांगते ये बच्चे नहीं संजोते सपने सुन्दर, नहीं जाकते मन के अंदर, नहीं भूनते खुद की खातिर, बेहतर भविश्य के ताने बाने, बस कचरों के धेर से अपलक हैं बीनते छुदा मुक्ति के दाने ये बच्चे नहीं भूनते बेहतर भविश्य के ताने बाने, बस कचरों के धेर से अपलक हैं बीनते छुदा मुक्ति के दाने ये बच्चे सभ्यता से परे हुए, संस्कृति की डार से विछुरे हुए, सामाजिक चेतना के बंद दरबाजे पर दस्तक बन अरे हुए, अपने नन्ने हाथों में सूरज, चांद, सितारों को जकड़े, हासिये पर हैं खरे हुए धन्यवाद अब मेरी अगली कविता, इसका सिर्षक है लक्ष्मन रेखा लक्ष्मन रेखा सिर्षक से जो कविता है, वो आपके सान्य प्रस्तूत है ना समझ बच्चे, गनित की कापियों में खीचते हैं बिरित, तिर्जिया व्यास परिधी छेत्रपल मापने की गरत से पिता, खीचते हैं बिरित, घर की बाहे परिधी में लक्ष्मन रेखा के मानेंद, सम्पूर्ण घर की खातिर मा, अनवरत खीचती रहती हैं परिधी, दर परिधी, अपनी कच्ची उम्र की नादान बेटियों के इर्दगीर्द सुरक्षा चक्र की तरह अबेद चक्र भी हुरचने को, नादान बच्चे समय से बेपरवाह अक्सर करते हैं खुद के स्वक्षंदता की परिधी में तमाम खीची गई लक्ष्मन रेखाओं का अतिकर्मन इस करी में अब इस्तिरियों को लेकर कुछ कविताएं परंपरा में हमारे समाज की इस्तिरियां किस रूप में थे, उसे दिखाने का यह मेरा प्रियास है कभी किसी दौर में हमारे समाज में महिलाओं का क्या स्थान था आप अगली कविता में देखेंगे कविता का सिर्षक है इस्तिरी होने के लिए इस्तिरी होने के लिए चाहिए होते हैं खालिस अच्छे संसकार, सहन सक्ति, सहस्त्रो गुन और मर्यादा की लक्ष्मन रेखा का व्यान इस्तिरी होने के लिए निहायत ही जरूरी है मसीन की तरह उत्पादन करने का माददा, रोबोट के हाथ इस्तिरी होने के लिए बेहद जरूरी है पुरुसों के बनाए मान दंडों पर सिर जुका चलने की मूख सहमती इस्तिरी होने के लिए चाहिए ही चाहिए पुरुस अहम को संतुष्ट करने से लेकर मार खाचुप रहने की खला का ग्यान यह परंबरागद दौर की इस्तिरियों की जो दसा है इसे मैंने दिखाने का प्रियाज किया आज आधुनिक समय और काल में यह परिस्तितियां बदली हैं बदलने ही चाहिए अगली कविता जिसमें इस्तिरी के अलग माइने हैं आप देखिए इस्तिरी होने के माइने कविता का सिर्शक है कोख में परी इस्तिरी बीज को कहां पता होता भला इस्तिरी होने का मतलब सौभाग से बचपाई कन्या भुरुन को वाकई नहीं पता इस्तरी होने के माइने गरभासे के बाहर की दुनिया का उसे भला क्या इल्म की उसके खुद के घर की दीवारें, धरवाजें, खिरकिया, रोसंदान वगएर प्रतिक्छातुर रहती है पुरुस करंदन का कन्या भुरुन को सच नहीं पता की वह अवांचित सी उगाई है, चक्तानों पर अनायास उगाए जंगली घास फूस की तरह, वाकई कन्या भुरुन के लिए गरभासे से बाहर की दुनिया की बेरहम है, कितनी रेतिली, कितनी पथलीली, कितनी अनुरुबर, कितनी उवर कितना व्यावान, कितना कंट किर्ण, कितना कंट का किर्ण, उसके कोमल पाओं के वरस्त, दोस्तों, अगली कविता, जिसका सीरसक है, घर, इसके केंदर में कहीं ने कहीं, इस्तिरियां ही है, सपनों में अक्सर, बेटियां बुनती हैं घर, एक अदद घर, एक अदद घर बुनने की खातिर, बेटियां कमचिन उम्र से ही, जतन से सीखती हैं, परिपक्वता के तमाम गुन, बरे बुज़गों की पाट साला में, गुड़े गुड़ी के खेल में, बेटियां देती हैं परिचे, अपनी परिपक्व कला का, रसोई घर का जिन्मा समालते हुए, सदियों चली आ रही, परंपरा रीती रिवाज और आडंबर से भली भाती परिचित होते हुए, बेटियां सहज सीख लेती हैं, घर की चहार दिवारियों के भीतर कैद रहने की कला, दिवारें खिरकियां किवार के पट से सामंज़त से बिठाती हुई, बेटियां फरलांग जाती हैं, उम्र की तमाम हदें, बहुत अच्छी बात है, बहुत सारे लोग जूड़े हैं, अच्छा लग रहा है आप लोगों से मिलकर, अपनी बातें कहकर, इस संग्रा की अगली कविता, जिसे मैं आपके समख से लाने जाए रहा हूँ, वह इस्त्री को लेकर अंतिम कविता, आज की इस साम की अंतिम कविता, प्रतेक इस्त्री, गर्म तवे पर, गर्म रोटी की भाप से, हथेलियों को जलाने से, बचा लेने का इल्म बखु भी जानती हैं, प्रतेक इस्त्री, गर्म तवे पर, गर्म रोटी की भाप से, हथेलियों को जलने से, बचा लेने का इल्म बखु भी चानती हैं, पिता और भाईयों की थालियों से लेकर पती और बेटों की थालियों तक सहजे रहती है गर्म रोटियों की तासीर गर्म रोटी के स्वाद से परे प्रतेक इस्तिरी चंद्रमा की घट्ती बढ़ती कलाओं के बीच पुर्णीमा और अमवस्या की तरह बखुबी जानती है जीवन के रहस्य प्रतेक इस्तिरी हिर्दय विशाल है समंदर की गहराई लिये असंख जुआर भाटा सहेजे नियती है की लहरें कठोर चक्टानों से टकडा कर लोड जाती है वापस विद्रोह के तमाम प्रियतनों के वादजूद की प्रतेक इस्तिरी अपनी हदे पहचानती है प्रतेक इस्तिरी देह मोम की तरह जलती पल पल पिघलती सर्वस्व मिताती रोशनी विखेरती जग को आलोकित करती मित जाती एक दिन अब अब जो सिर्षक मेरी कविता का है भूख की तमाम लडाईया इस सिर्षक के अंतरकत नौ कविताएं हैं दो तीन कविताएं आपके समख्च परस्तूत है एक बार फिर से दूर आते हैं भूख की तमाम लडाईया इतिहास ने बतलाया लगभग 40 हज्जार वर्स पूर्व ज्यानी मानव ने सीखा था अना जुगाना अर्थात भूख को मात देने की कला अना जुगाने का संबंद भूख को हरा देना ही था समय के रत पर आरूड सभ्वेता की तमाम यात्राओं में रोटी के समानांतर अक्छुन रही भूख भूख समाक्त नहीं हुए अगली वे आम हैं घास फूस की तरह से अनायास किसी चक्टान पर अवांचित हुगे हुए वे लर लेंगे भूख की तमाम लडाईयां जैसे लर लेते हैं और जीत लेते हैं तमाम सफेद पोस तिकरम से चुनाओं यहां वैसे लोगों की वैथा कथा है जो नीत प्रति दिन भूख की लडाई लगते हैं हासिय पर खरे लो समाज के दबे कुछ ले लो अगली कविता वे भूखे हैं कई-कई दिनों के वे भूखे हैं कई-कई दिनों के फिर भी मांग नहीं पाते अमीरों की थालियों से एक भी कौर केबल देखते भर हैं टक-टकी लगाए अपलक इस करीका में अगली कविता वे बाकिफ हैं छुधा की तमाम पीरा से उनकी निस्तेज आँखें पिछके गाल पीठ थक धर्सी पेंट सहायक है कुपोसन गरसित सरकारी आँकरों की गनना में अगली कविता इससे क्या फर्क परता है कि वे कौन है इससे क्या फर्क परता है कि वे कौन है जो भोज के भब्य आयजनों में कच्रे के धेर पर फेंके गए जूठी पत्तलों से इकठा करते हैं जूठन जहां एक और भर पेट खाकर उभर आये तोंद पर हाथ फिरते लंबी ड़कार लेते अगाये हुए लोग दूसरी तरफ भूख के मारे जूठन पर आस लगाये लोग भूख से बिलबिलाये लोग उफ कितनी चोड़ी है और गहरी भी भूख की यह खाई अगली कविता सरकारे आती रहेंगी सरकारे जाती रहेंगी सरकारे बनाती रहेंगी भूख के खिलाफ योजनाय तमाम दोस्तो अंतिम कविता भूख की लड़ाईयां की अंतिम कविता इतिहास साक्षी है रोटी के लिए लड़ी गई तमाम लड़ाईयां बदल कर रख देती है बदल कर रख देती है हवा का रुख और इतिहास एक दिन बहुत बधाई नेहा कस्या अच्छा लगा यहां मिलकर मेरी अगली कविता जिसका सिर्शक है खूंटा खूंटा जिसमें हम मवेशियों को बांधते हैं रस्षियों से लेकिन यहां खूंटा एक बिंब है जो एक प्रतीक है जो यह दर्साता है कि हमारे समाज में परंपरा से चली आ रही जमिंदारी पर्था और उस जमिंदारी पर्था के तहट बिवस लाचार बंधुआ मजदूर किस तरह खूंटे से बंदे हैं तो आईए इस सिर्खला की अगली करी में कविता सिर्शक खूंटा खूंटा जो गाड़ा गया था प्राचीन सब्भेताओं के काल में सामंतों के वथान पर निरिह मानवों को धोर डांगड की सकल में बंदुआ फांस में जकरने खूंटा ड्रिड्ध बना रहा सदी दर सदी साल दर साद त्रासद जहिलता रहा काल परवान चड़ती सब्भेताओं बिस्वेल सी फलती फूलती होती रही चतनाद खूंटे से जो बंधे रहे अनवरत लोग आम असंख है खूंटे से जो बंधे रहे अनवरत लोग आम असंख निह्मुहाँ निसब्द लार से मरहूम लड़क्पन वसंत से परयवन जुखति चटकति रीड की हद्यों तक बच्पन से लेकर युवावस्था और बुढ़ापे तक लोग दास्ता में समय काड़ते रहे खूटे से बंधे लोग हरगीच इंसान न थे वे इंसान हो ही नहीं सकते जो पीधी दर पीधी खेपते चले गए दास्ता परंपरा का निर्वाह करते पासान में तब्दील होते खूटा गुलामी की ताकीद कराता रहा समय दर समय सिकंजे की पकर सा बेहद सक्त रहा उनकी उंगलियों की पकर हर आम की गर्दन पर खूटा आधुनिक समाज के सब ये आवरण में मुखोटा बदल वर्तमान है मुर्त है हर आम आदमी के सीने में गहराई तक धंसे हुए धन्यवाद अब अगली कविता समय के सापेक्च कहीं कहीं हमने देखा वैसे लोगों को जिनका कोई अपना मुल्क नहीं कोई घरबार नहीं अपना मुल्क होते हुए भी घरबार होते हुए भी वे बेदखल हो गए अपनी जर्जमीन से अपनी रास्ट्र की शीमाओं से वैसे सरनार्थियों के लिए यह जो अगली कविता है बहुत बहुत बधाई देवेंद्र सर आपकी प्रेणा से कहीं ने कहीं हम आगे बढ़ते हैं सुक्रिया आप यहां आएं तो मेरी अगली कविता जिसका सिर्सक है सरनार्थि वे किस मुल्क के वासिंदे हैं कांधे पर आकास उठाए कदमों तले जमी तलास्ते अपने कुनबे कभीलों के साथ काफिला दर काफिला चल परे हैं बदहवास वे सारे के सारे इनसान नहीं बस हारमांस के पुतले हैं जीवन की आस में चलाए मान उम्र के फासले मिटाते एक साथ कई कई पीधियां बच्चे बुढ़े युवा अधेर नर नारी जनमा अजनमा सब के सब बदहवास भागे जा रहे हैं यथेस्ट धरातल की तलास में पराय आकास के साए में वे दुबक जाना चाहते हैं वे दुबक जाना चाहते हैं सुरक्षित कहीं किसी बिल में बिल्ली के डर से चुहे की तरह कहीं किसी जारी में कुत्ते के डर से बिल्ली की तरह इंसानों से भड़ी काइनात में उसके वजूद को सांस लेने की इजाज़त नहीं है सरहद सिमाओं की परवाह कहां बंदूक बारूद का भै नहीं रक्त की नदी पार कर आए लोग हैं खदेरे गए अपनी ही मिट्टी से अपनी ही हवा धूप और धरातल से बस आखों में दुनिया समेट आये हैं इन्हें मालूम कहां सभेता किस चिरिया का नाम है रोहिंगिया, चक्मा, बांगला देशी, यहुदी, फिलिस्तीनी, इस्राइली, मौरिस्को, मुहाजिर, क्रीमियाई, अलवेनियाई, कौकस, तुर्की दोस्तों सरनार्थियों की फेहरिस्त बहुत लंबी है, जितनी लंबी इनकी फेहरिस्त हैं, उतनी ही लंबी, उतनी ही उची, उतनी ही गहरी इनके दुखदर्द हैं बहुत बहुत धन्यवाद आप इतनी तन्माइता से मुझे सुन रहे हैं अच्छा लग रहा है मेरी अगली कविता भस्मासूर के वनसज किस तरह हम आज भस्मासूर के वनसज हैं किनी किनी रूपों में उसने कहा राम तुमने कहा रहीं उसने हुंकार भरा राम तुमने दहारा रहीं दोनों ने फिर उनमाद में भर कर आख क्रोस में डूब कर एक दूसरे से कहा बहुत कुछ अनरगल क्रोध में नथुने फरके भुजाये फरफराई लाठिया चटकी तलवारे चमकी बंदूके गरजी रक्त रंजित हुआ धर्दी का आचल मनुस्य के परे जर्वचेतन ने कहा जब धर्दी का आचल रक्त रंजित हो गया तुम्हारे और हमारे वहमनस्य से तो मनुस्य के परे जर्वचेतन ने कहा भस मासूर के वंग सज मेरी अगली कविता दोस्तों मेरे इस संग्रा की यह आखरी कविता भी है और संग्रा से परे कुछ कविताओं को अगर समय इजाजत देता रहा तो कुछ कविताओं आगे बढ़ेंगी संग्रा से परे भी अगली कविता है जिसका सिर्चक है किसान की आत्महत्या एक बड़ा ही गंभीर और ज्वलंत मुद्दा है हमारे किसान भाईयों अन्ने दाताओं जो हमारे लिए तमाम दुखदर्द को जहलते हुए हमारी भूख की कातिर अनाजू पैदा करता है उनके समस्याओं को लेकर यह कविता है आए देखते हैं सिर्चक है किशान की आत्महत्या एक किशान की आत्महत्या से सिर्फ एक पार्थिव शरीर नहीं मरता मर जाते हैं अगनित वीजों के अंकुरण धर्थी की उर्वरा सक्ती केंचुएं कीरे मकोडे सुक्षम जीवों के पुरेदे जाने का एहसास असंग के खरपतवार और अवांचित पौधों के उग आने से मर जाता है वांचित पौधों का हरापन दोस्तों एक किसान के यूँ चले जाने से खामोस हो जाते हैं पुलकार और ललकार के सब्द उदास हो जाता है बैलों का मन हल्की मूठ उभर आते हैं फावरे में जंग किसान के सासरीर न होने से उचाट हो जाता है हवा का मन उदास प्रतीत होते हैं खेत के सिरहाने खरे बबूल के काटेदार पेरों के जुंड जिसकी अल्प कटी-फटी छाया में कलेबा करता तंबाकूं बनता विश्राम करता आया था किसान दोस्तों एक किसान की असमय मिर्तिव से बहुत फर्क पड़ता है बहुत कुछ घटता है आपिरिये तूंट जाती है घर की उम्मीदें दरक जाते हैं दीवारों का साबूत पन बदल जाती है एक समुची दुनिया किसान का अपना घर परिवार दोस्तों एक किसान की आतम हत्या से फर्क नहीं पड़ता एक किसान की आतम हत्या से कभी फर्क नहीं पड़ता मंडियों और बाजारों की सेहत पर आधट की गद्यों पर विराजे धन सेठों के गल्ले और तिजोरी पर सेर बाजार के सूचकांक पर मित्रो एक किशान के धराधाम से कूच करने से बल नहीं पड़ता सूदखोर महाजनों और साहुकारों के माथे पर रिन अदा करेगा किशान का बेटा इस आसे के करार नामे पर पहले से दर्ज है किशान का उगठा वाकई एक किशान की आत्महत्या से हिला नहीं करते सक्ता का शिहासन सूख जाया करते हैं समाज की आखों का पानी मानविय समवेदना के बंद दर्वाजे पर भला कोई दस्तक भी है किशान की आत्महत्या मानविय समवेदना के बंद दर्वाजे पर भला कोई दस्तक भी है किशान की आत्महत्या इस तरह संग्र की कुछ कविताओं को आपने शुना जिस तनमेता से आपने शुना बहुत बहुत बधाई मेरी कुछ हाल की कविताएं हैं कविता का सिर्शक है पत्थर और भली इस्तिरी वह इस्तिरी बहुत बहली लगती है अक्सर उसे देखता आया हूँ नीरव, निशा और अल सुभा के मध्यांतर इकठा करते फूल फूल भाती-भाती के अलग-अलग देवताओं के नाम होते हैं अलग-अलग फूल वही भली इस्तिरी असनानादी के उपरांत पूजा की थाल सजाए प्रकट होती देवाले में देवताओं के परिधी की परिकर्मा करती तलीनता से आरती उतारती आराधना में हो जाती लीन हाँ वही इस्तिरी निर्विकार भाव से बुदबुताती हैं सब्द बुदबुताती हैं सब्द प्रार्थना के सब्द आस्था की प्राकास्था में प्रार्थना बीज बोती इस्तिरी वाकई भली लगती हैं वही भली इस्तिरी पत्थर के वेजान इश्वर पर अरपित करती पवित्र जल पत्थर में रच देती एक अदद इस्वर मेरी अगली कविता पंक्ती आपके सामने प्रस्तूत करते हुए समय की पावंदी को भी मैं देख पढ़ पा रहा हूं अब आयोजक महोदे अगर आगे की इजाज़त देंगे तो मैं आपसे मुखातिब रहूँगा बना रहूँगा बहरहाल मेरी अगली कविता का सिर्शक है मिट्टी की गांद है इसमें देखेंगे कि मिट्टी और मिट्टी का महत्तूर बरसात की पहली बुंद से लरज उठता है किसान का मन मिट्टी की सोद्धी गंध मन में उगाते हैं धेरो नवीन सपने कभी किसी खेत में खरे होकर मिट्टी को गौर से पहचानना यह महसूस्ते हुए की मा है महज मिट्टी का अंबार नहीं मिट्टी का खेत होना या खेत का मिट्टी होना एक ही सिक्के के दो पहलू है मत भूलो की मिट्टी हमारे अस्तित्तु की बुनियाद है खेत की थाती है किशान जब मुठी में भरकर चूमता है मिट्टी गौर करना तब उसके जिस्म में उतराती है खेत किशान जब मिट्टी मलता है ललाट पर माचूम रही होती है पैसानी धर्ती पुत्र के सिर असीम अमरत्तो घट उरेलती लहलाहाते फसलों के बीच विचरते किशान को गौर से देखना वे बति आते हैं फसलों के हरेपन से इतराते हैं अनाजवालियों के आगमन पर जब भी महसूस करना चाहो मिट्टी की खालिस गंद बेहिचक चले आना खेतों में यहां उगते हैं गेहूं और गुलाब दोस्तों गेहूं और गुलाब शभीता और संस्कृती का परतीक गेहूं जिसके सहारे जिससे पोसन पाकर हम आगे बढ़ें सभीता आगे बढ़ी और गुलाब जिसने संस्कृती को आगे बढ़ाया जब परती होता है खेत अगली पंक्तियां जब परती होता है खेत जब फसले नहीं लहला रही होती तब किशान बोता है समय तब किशान बोता है समय नचत्रों की भासा पढ़ते हुए वे पंचांग से ढूंड कर नहीं लाते और नहीं गूगल के सर्च से उसके जेहन में सामिल रहता है बादलों का घरजना बरसना नचत्र और मौसम का करबट बदलना है जब भी महसूस करना चाहो दोस्तों जब भी महसूस करना चाहो बेहिचक चले आना सहर के कोलतार या PCC सरकों पर सरक के कोलतार या PCC सरकों पर कदापी नहीं उगरेगी मिट्टी की खालिस गंद धनवाद भाई सिक्रम कुमार तुम्हारा भाई हूँ भाई अच्छा लगा अपनों को देखकर अपनों से मिल कर यहां मेरे बच्पन की एक कविता मेरे दिल काफी करीब है जब मैं छोटा बालक हुआ कर पिता के कंधों पर हुआ करता था जिसक विताका स सिद्सक है लुए का इंब अगि बहुत दूर तक चला हूँ लुए कउ पिता के कंधों पर हुआसे बाते करते आकास से उचा होते आकास को मुह चिढ़ाते सारा आकास जितते ये मीलों का सफर ना था अनंत दूडियां भी कमतर रही होंगी पिता के कदमों में स्रीहीन कभी ठकते पिता को तब मैंने नहीं देखा था कभी ठकते पिता को तब मैंने नहीं देखा था पिता के कदम कभी रुके कहां थे पिता के जीवट का कोई जोर ना था उनके कंधे कभी जुके कहां थे मेरे वजूद को ढोते हुए उनके कंधे कभी जुके कहां थे मेरे वजूद को ढोते हुए हवा में लहराती मेरी मुठियों को कनखियों से देख पिता का मस्तक हिमाले सा गर्विला हो उठता था तब पिता की उंगलियां थाम नन्हे नन्हे कदमों से चला था मैं कितने कितने रास्ते, कितनी कितनी पकडंडियां, कितने कितने मोर, कितने कितने चौक चौड़ा है, तब पहले पहल रास्तों की पहचान पिता ने ही कराई थी आज भी उन राहों पर, आज भी उन राहों पर मौजूद हैं, पिता के पदचिन्नों के अफसेस, पिता के अद्रिश्य कंदों पर सबार, आज भी मेरा वजूद पिता के अद्रिश्य कंदों पर सबार, आज भी मेरा वजूद आस्मान को मूर्ची ढाता है, धन्यवाद, बढ़िया निहा, मिट्टी की खालिस गंद, अगली कविता, इंसानियत का वजूद, मेरे वजूद में उमर्ती हुई हवा, अक्सर मुझ से पूछती है, मेरे होने का मतलब, इंसानों की इस बेतर्टीव दुनिया में कितना बेमानी है, यहां गुजर बसर करना, जीवन इतना भी दुसकर होगा, कहां पता होता है, किसी भी नवजात, नवागंतूप को, पत्थरों और इमारतों के, पत्थरों और इस्पातों के किलों में तबदील सहर में इंसानों के बीच इंसानियत वाकई कितना बौना है, अगली कविता, जिसका सिर्सक है, गाउं की छोकरियां, गाउं की छोकरियां सिर्सक की या कविता संग्रह में भी आई है, वे छोकरियां आमर कानन में, अमराई की तरुनाई में जूलों पर जूलती हुई अक्सर भाईयों को निहारती हैं बरिगौर से, और मन में पालती हैं धेरों हसरतें, मन के हिंडोले पर तसब्वूर में ही जूल लेती हैं अक्सर, फिर चल देती हैं इकठा करने गोबर, गाउं की छोकरियां हथेलियों के बीच लगन से दुलडाती, सहलाती, ठपकाती हैं लोई, बरे जतन से फिर पाथ देती हैं उपले, पूनम के चांद की सकल में, उपलों के साथ, प्रति दिन चुलहे में, दहकती हैं हस्त रेखाएं, उगते सूरज की मानिंद, लाल दगद अंगारों की सकल में, रचने को मानव संसार, गाउं की ये छोकड़ियां कदापी नहीं होती, इतिहास भूगोल का हिस्सा, नहीं लांग पाती कभी समाज के द्वारा खींची गई सीमा रेखा, अक्सर सिर जुका सुईकार लेती, प्रमपरा से चली आ रही रीत के आगे, सिम्टा लेती खुद को, घर बाहर खरे किये गए, तमाम वरजनाओं के पहार के आगे, गाउं की छोकड़ियां, धन्यवाद, धन्यवाद सभी लोगों का, जो आज के इस कारिक्रम से जुड़े हुए हैं, और जो इतनी दूर तक, इतनी देर तक हमारे साथ बने हुए हैं, अच्छा लग रहा है, अब यह तै करना, आयोजक महोदे का काम है, कि वो किब तक मुझे बरदास्त करेंगे, उनकी इजाज़त जब तक रहेगी, मैं चलता रहूँगा, आप लोगों के साथ बना रहूँगा, अगली कविता जो है, उसका सिर्सक है, सेस बची रहेगी उमेद, यह किशान पराधारित कविता है, सेस बची रहेगी उमेद, किशान, बिंदू से लेकर सिंधू तक, स्रिस्ठी का किंद्र बिंदू है, ज्यानी मानब के उदे से लेकर आज तक, चलाय मान है किशान, सुरी की परिकर्मा करता, पृत्वी की तरद, मिट्टी की खातिर, खेत की खातिर, पेत की खातिर, जमाने भर के भूख की खातिर, ये किशान सेस नाग के मानिंद फन पर धारन किये धरती गतिमान है अनवरत स्रिस्टी के उद्धार की खातिर चुकि वे किशान है इसलिए उन्होंने सहेज रखे हैं धरती के स्रिंगार की खातिर कुछ साबूत बीज सेस बची उमीदों की तरह कुछ होंसले कुछ जिद पीधी दर पीधी उन्होंने सीखा है सहेजना अपने पुर्खों से हर मौसम बादलों के आवारा पन से बुंदों के बरसने की कला सचमुच उन्होंने अब तक बचा रखे हैं युग के कल्यान की खातिर तरबतर पसीने की बुंदों से तरास कर उमीदों के मोती बहुत थोरे से सपने कि ये सच भी होंगे एक नएक देम वो दर से बोला बहुत बहुत धन्यवाद मुझे लग रहा है कि समय कि अपनी शीमाएं हैं डॉक्टर रविंदर मारूल दी बहुत बहुत बधाई आप मुझे स्क्रीन पर दिख रहे हैं अच्छी बात है अच्छा लग रहा है पता नहीं समय मुझे जो समय आबंटित था वो तो पूरा हो चुका है कब का मुझे अच्छा लगा मैं चलता गया आप जूरते गया कारवा बनता गया मुझे अभी तक आयोजक महोदे से कहीं कोई संकेत नहीं मिल पा रहा है पता नहीं मैं अपनी रौ में बहा जा रहा हूं आयो जग महोदे जब चाहेंगे मुझे रुखने की इजाज़त देंगे पता नहीं मैं ये लोब समवरन नहीं कर पा रहा कि अपने लोगों के बीच अपनी बातों को रखने कल ये लोब एक और कविता मेरे समझ से तब तक जब तक कि उधर से कोई आवाज ना आए ये कविता का सिर्चक है प्रियतम तुम्हारी खातिर जब भी गर्म तवेपर रोटी दिखता है गोल गोल अत्रिप्त मन के चितिज में पूनम का चांद खिल उठता है पीपल के पत्तियों सा डोल डोल देर तक दूर तक चांद को निहारते सीतल चांदनी में नहाते परवतों जंगलों नदियों जहरनों खेत खलिहानों मैदानों बीरानों में विछी चांदनी को बाहों में समेठते प्रतीत होता है जिन्दगी वाकई कितना रंगीन है चुपके से शंगले प्यूस प्रेम चांद उतर आता है खिर्दे की असीम गहराईयों में अमरत तो घट उरेलता वैसे ही सरस उतरती है निहार नहाई बुंदों में समाई चांदनी और सितलता प्रियतम तुम्हारी खातेर हरियाली की चादरों में लिपती मकमली हरी दूब अपर बिछ जाती है तुम्हारी यादे कुम्हारी यादे धन्यवाद बहुत बोत